Everyone, welcome to computer teaching career by Rakhi Chaubey. हम लोग reasoning class कंटिन्यू कर रहे थे किसके लिए, KVS, EMRS या फिर dsssb या फिर आप किसी भी स्टेट टीचिंग एग्जाम्स के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं तो डेफिनेटली ये हेल्पफुल होगा। ठीक है, हमने काउंटिंग ऑफ रेक्टेंगल्स कर लिया था अभी, और आज क्लास में हम लोग क्या करेंगे, counting of squares. काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इससे ऑलमोस्ट आपको एक से दो या फिर दो से तीन जितने वेटेज होंगे आपके पेपर में, बट डेफिनेटली क्वेश्चन जरूर दिखता है। तो चलिए पहले बेसिक टू हाई बिल्कुल इसके कुछ एक क्वेश्चंस प्रैक्टिस करेंगे जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ट्रिक के साथ। चलिए स्टार्ट करते हैं। टाइप वन, टाइप वन में क्या होगा, देखिए symmetric figure. Symmetric figure in the sense square होगा। स्क्वायर में हम सभी को पता है स्क्वायर क्या होता है, स्क्वायर के चारों जो साइड हैं इसके ये सारे क्या होंगे, आपस में इक्वल होंगे। ठीक है, तो अब स्क्वायर में जितने नंबर ऑफ रोज, ये जो इधर से इसको क्या कहते हैं हम लोग, रोज कहते हैं। ठीक है, इसको ये जो हो गया ये क्या हो गया आपका रो हो गया, जो लेफ्ट टू राइट चल रहा है, और जो टॉप टू बॉटम चल रहा है, ठीक है, जो क्या है टॉप टू बॉटम चल रहा है, यानी ऊपर से नीचे की ओर जो जा रहा है उसको क्या कहेंगे, कॉलम। तो यदि रो इक्वल टू कॉलम होगा उस केस में हमारा फिगर जो होगा वो क्या होगा, सिमेट्रिक फिगर होगा। यानी सिमेट्रिक फिगर को और क्या कहते हैं, सममित आकृति। ठीक है, सिमेट्रिक फिगर को और क्या कहते हैं, सममित आकृति। तो सममित आकृति कब होगा वो, जब आपका नंबर ऑफ रोज, ये जो रो है इधर वाला, ये किसके इक्वल होगा, कॉलम। यानी कि यदि आप इस वाले फिगर में देखो तो यहाँ पे आपके कितने, जब आप फर्स्ट फिगर में एक बार देखो तो यहाँ पे कितने नंबर ऑफ रोज हैं और कितने कॉलम्स हैं, काउंट करो। सी नंबर ऑफ रो के लिए आप किधर से काउंटिंग करेंगे, दाएँ से, सॉरी लेफ्ट टू राइट। ठीक है, लेफ्ट टू राइट काउंटिंग करना है, कहाँ करना है, लेफ्ट टू राइट। ओके, तो करते हैं इसे वन टू, और यदि आपको फिर कॉलम काउंट करना है तो कहाँ से करेंगे, टॉप टू बॉटम। ठीक है, बिल्कुल बेसिक से कर रहे हैं हम लोग ताकि कोई भी कंफ्यूजन ना हो, टॉप टू बॉटम। इसमें कितने हो गए, वन टू, और इधर लेफ्ट टू राइट वन टू। अब इसमें जब काउंट करना होगा यदि आपको स्क्वायर कितने हैं तो हम लोग कैसे करेंगे, देखो अगर हमें मैनुअली करना होगा तो कैसे करेंगे हम लोग, एक स्क्वायर तो ये दिख रहा है वन वाला जो सामने है, ठीक है, एक स्क्वायर कौन सा दिख रहा है, ये टू वाला, फिर ये इधर से एक थ्री, एक ये फोर, ठीक है, और ये कंप्लीट एक जो बाहर है एक्सटर्नल स्क्वायर है बड़ा सा, ठीक है। तो ये टोटल कितने हो गए यहाँ पे, फाइव। यदि अपन मैनुअली एक एक करके काउंट करेंगे, बट ये संख्या क्या है हमेशा बढ़ती जाएगी, जैसे यहाँ पे बढ़ गया, यहाँ पे इससे भी ज़्यादा हो गया, तो एक एक करके काउंट करना मुश्किल होगा। तो जब हमारे पास सिमेट्रिक फिगर होगा तो इसके लिए एक ट्रिक है बहुत ही ज़बरदस्त, ईजिली क्या होगा तुरंत ही सॉल्व हो जाएगा एक मिनट में। इसमें क्या करना है आपको, लेफ्ट टू राइट, ठीक है, लेफ्ट टू राइट आपको क्या करना है, इसको नंबर देना है, तो नंबर दे दो वन टू थ्री। फिर आपको टॉप टू बॉटम भी क्या करना है, नंबर देना है, तो इधर से तो वन है ही, इधर से टू और ये थ्री, ये हो गया, मतलब सिमेट्रिक फिगर है। जब सिमेट्रिक है तो रो इक्वल टू कॉलम होगा, सिंपल सी बात है। इधर भी तीन हो गए और इधर भी तीन हो गए, ठीक है। अब आपको क्या करना है, वन का स्क्वायर कर दो, टू का स्क्वायर, इधर जो नंबर आ रहे हैं उन सबका स्क्वायर करना है आपको, थ्री का स्क्वायर, और इन सबको क्या करना है आपको ऐड कर देना है सिंपल। तो वन का स्क्वायर कितना हो जाएगा वन, टू का स्क्वायर फोर, थ्री का स्क्वायर नाइन। जब आप इन सबको ऐड करोगे तो ये कितना हो जाएगा फोर्टीन, है ना। तो टोटल स्क्वायर्स यहाँ पे कितने हो गए, फोर्टीन हो गए इस वाले फिगर में। सिमेट्रिक फिगर में यही ध्यान रखना है सिंपल, आपको सिर्फ काउंटिंग नंबर दे देना है इसको लेफ्ट टू राइट और टॉप टू बॉटम। अब सिमेट्रिक है यानी कि सेम ही नंबर होगा, तीन इधर से भी आ गए, तीन इसके और तीन इधर से भी आ गए। अब क्या करना है आपको, इधर से वन का स्क्वायर कर लो, जो नंबर आ रहे हैं इनके स्क्वायर करो, फिर इसके भी स्क्वायर, फिर इसके भी स्क्वायर, और फिर क्या करना है आपको इन सबको ऐड कर देना है, ठीक है। इन सबको हमने क्या किया है आपस में ऐड कर दो, वैल्यू कितना आ गया हमारा फोर्टीन, तो ये आंसर आ गया। चलो अब इस फिगर के लिए, के लिए करो, ये भी सिमेट्रिक फिगर है, नंबर देते हैं left to right one two three and four. इसी तरह सेम आपको क्या नंबर देना है टॉप टू बॉटम, तो one two three and four. अब क्या करना है, सेम है सिमेट्रिक फिगर है, तो वन का स्क्वायर इधर करो, टू का स्क्वायर यहाँ पे करेंगे तो थ्री का स्क्वायर एंड आफ्टर डेट यहाँ करो फोर का स्क्वायर। चलो अब इन सबको ऐड करो, तो वन प्लस टू टू जा फोर प्लस थ्री थ्री जा नाइन प्लस फोर का सिक्सटीन। जब इन सबको ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा थर्टी। तो थर्टी क्या हो गया अपना टोटल थर्टी स्क्वायर्स हो गए, ओके। तो ये कॉन्सेप्ट क्लियर है बिल्कुल, और बहुत ही हेल्प करेगा ये, जितने क्वेश्चंस करेंगे उसमें ये ट्रिक काम आएगा। तो इस ट्रिक को याद रखना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। क्या करना है, लेफ्ट टू राइट आपको नंबर देना है पहले, फिर टॉप टू बॉटम नंबर देना है, इन सबका स्क्वायर कर लेना है। इधर जो भी नंबर आ रहे हैं आपके सबसे लेफ्ट साइड में आपको इन सबका स्क्वायर करना और सिंपल ऐड कर देना है, ठीक है। चलो अब देखो एक चीज़ याद रखो, जो सबसे ज़्यादा हेल्पफुल है counting of square में, अगर कोई सबसे ज़्यादा हेल्पफुल है तो ये वाली चीज़ चुटकियों में आपका क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। वो क्या, तो देखो ये क्या है, ये डायग्राम जो है ये क्या कह रहा है आपसे, प्लस है ये, ये क्या है, ये जो डायग्राम है इसमें यही तो है, ये प्लस है। अब प्लस यदि आपके पास कोई फिगर दिया हुआ है जिसमें सिर्फ प्लस बना हुआ है, इसमें नंबर ऑफ स्क्वायर्स जो है ना वो क्या मान के चलना है, फाइव मान के क्या चलना है, अभी इवेलुएट किया हमने फाइव, ये रटना है, ये याद रखना है ताकि एक मिनट में सॉल्व हो जाए, वहाँ पे हमें काउंट करने का जरूरत नहीं हो। ये तो प्लस थी, और यदि आपने प्लस को क्या किया ऐसे करके ज्वाइंट कर दिया, ठीक है, इनके सारे जो पॉइंट्स हैं टॉप इन सबको ऐड कर दिया आपस में। अब जब आप मिला दोगे तब इस फिगर का क्या हो जाएगा सिक्स, ठीक है, यानी कि इस वाले का फाइव स्क्वायर हो गया और इस वाले का कितना हो गया सिक्स। ये आपको याद रखना और एक हर एक क्वेश्चन में आपको ये जरूर यूज होगा, इसलिए इसको नहीं भूलना है, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, ये याद रखना है। यदि प्लस बन रहा है तो फाइव स्क्वायर होंगे, और प्लस को भी हमने क्या किया है, इन सबको अगर मिला दिया आपने जितने भी पॉइंट्स आ रहे हैं तो क्या हो जाएगा यहाँ पे सिक्स स्क्वायर होगा, ठीक है।
अब चलो टाइप नंबर टू को करते हैं। टाइप टू में क्या है, asymmetric figure. Asymmetric in the sense when row is not equal to column. जब क्या हो, आपका रो जो है वो किसके इक्वल नहीं होगा, कॉलम के, यानी दोनों में अंतर आ जाएगा। और इसको हिंदी में आप क्या कह सकते हो, असममित आकृति, ठीक है। कौन सा हो जाएगा ये, असममित आकृति। तो असममित आकृति को जब आप करोगे तो इसमें क्या करना है आपको, सी कॉन्सेप्ट तो वही है, अपन को हमेशा ही लेफ्ट टू राइट नंबर देना है और फिर टॉप टू बॉटम नंबर देना है। लेफ्ट टू राइट दे दो पहले नंबर इसको one two three and four, ठीक है। अब टॉप टू बॉटम नंबर दे दो तो वन टू थ्री हो गया। अब ये चीज ध्यान रखना है, जो सबसे लास्ट नंबर आ रहा है ना, इनको आप ऐसे मार्क आउट कर लो। फिर क्या करना है आपको, इस दोनों को ध्यान रखना है, जो लास्ट डिजिट आ रहा है सी थ्री इंटू फोर किया हमने, कितना आ गया ट्वेल्व, गुना करना है। फिर आपको क्या करना है, तीन से एक कम आ गया दो, फिर चार से एक कम कितना हो गया तीन, थ्री टू जा सिक्स, फिर टू से एक कम ले लो वन इंटू थ्री से एक कम ले लो कितना आ गया टू, तो थ्री। अब आपको एंड में ये ध्यान रखना है, एंड में क्या ध्यान रखना है कि जैसे ही वन आ जाएगा ना अपने इस दोनों नंबर में से, यहाँ से यहाँ से कहीं पे भी अगर वन आ गया तो यहीं पे आपको स्टॉप हो जाना है, इससे आगे नहीं चलेगा हमारा ये, ठीक है। इसके बाद आपको क्या करना है, इन सबको ऐड कर देना है, आ गया बस पिक्चर खत्म। यही क्या हो गया आपका आंसर हो गया ट्वेल्व सिक्स एटीन ट्वेंटी वन। यहाँ पे टोटल आंसर कितना आ गया ट्वेंटी वन। सी आपको कुछ नहीं करना है, लेफ्ट टू राइट हमने नंबर दे दिया one two sorry one two three four, after that top to bottom number दे दिया वन टू थ्री, <coughs> सॉरी इन दोनों को आपको मल्टीप्लाई करना है थ्री, ये जो लास्ट डिजिट यहाँ आएगा और यहाँ आएगा काउंटिंग में, three into four twelve, two into three, इससे एक कम होते चलना है माइनस वन, और यहाँ पे भी क्या करना है आपको माइनस वन, ठीक है थ्री। फिर टू में हमने क्या किया, टू में हमने फिर से माइनस वन कर दिया वन, और थ्री में भी हमने माइनस वन कर दिया तो टू आ गया, ठीक है। अब जैसे ही वन आ जाएगा तो क्या करना है अपन को, वहां पे रुक जाना है, ठीक है। तो ट्वेल्व सिक्स और थ्री, तो टोटल स्क्वायर जो है यहाँ पे वो कितने आ गए ट्वेंटी वन स्क्वायर, ये हो गया अपना आंसर, ठीक है। तो ये भी कई बार पूछ लेता है सीधा सीधा figure, this one is also very important, so please keep in mind, okay. Next चलो अब क्वेश्चंस करते हैं। दोनों टाइप पर लिए हमने, सिमेट्रिक और एसिमेट्रिक, ध्यान रखना है। और इसमें जो एक और इम्पोर्टेंट है वो सबसे, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ईच एंड एवरी क्वेश्चन आपको ये कॉन्सेप्ट हेल्प करेगा। प्लस में फाइव बनेगा, इसे याद कर लो अच्छे से। प्लस में क्या होगा फाइव, और जैसे ही प्लस को भी हम लोग कनेक्ट कर देंगे चारों पॉइंट को तो उसमें कितना बन जाएगा सिक्स बन जाएगा, ओके। ये कॉन्सेप्ट हर एक क्वेश्चन में हेल्प करेगा। सी चलो अब स्टार्ट करते हैं इसे, ठीक है। इस क्वेश्चन को करते हैं।
यहाँ पे देखो क्या दिख रहा है, अभी हमने पढ़ा, क्या पढ़ा कि प्लस में क्या बनेगा, फाइव बनेगा, ठीक है, प्लस में कितना बनेगा, फाइव। तो यदि आप इस वाले फिगर को देखो जो बिल्कुल अंदर से छोटा सा स्क्वायर है, इससे कितना बन जाएगा, फाइव बन जाएगा। फिर आप इस वाले को देखो, ये भी तो प्लस बना रहा है, पहले ये स्क्वायर है, बाहर वाले को देखो सेकंड नंबर पे जो है, ठीक है, और इसमें भी क्या हो रहा है, ये देखो प्लस, इसमें भी दिख जाएगा, प्लस बन रहा है ना यहाँ से देखो, ये वाला एक और दूसरा ये, तो प्लस बना लिया इसने, तो प्लस से अपना कितना बन के आएगा, फाइव, यानी कि इससे भी फाइव आ गया। सेम इसी तरह कहाँ से देखना है आपको, एक्सटर्नल जो बिल्कुल बाहर स्क्वायर है, ये जो बड़ा वाला स्क्वायर दिख रहा है आपको, इस वाले स्क्वायर में क्या ये प्लस नहीं बना रहा, ये वाला लाइन और ये वाला लाइन जो सबसे बड़ी वाली है, ठीक है, तो यहाँ से इस वाले स्क्वायर से भी अपना कितना आ गया, फाइव। अब क्या करो, इन सबको, इन सबको ऐड कर दो, कितना आ गया answer, five plus five plus five, है ना, तो टोटल कितना आ गया, फिफ्टीन स्क्वायर आ गया। ओके, आई होप ये क्लियर हो पा रहा होगा आप लोग को, तो ऑप्शन सी अपना करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलो अब इसे करो। सी, इसके लिए इंस्ट्रक्शन है, ये जितने भी आ, फिगर दिख रहे हैं इसमें सब स्क्वायर्स हैं, कोई rectangle नहीं मानना है इनको, ठीक है, सारे ही क्या है, ऑल आर स्क्वायर्स। अब चलो सॉल्व करो इसे, क्या कैसे करेंगे, सेम वही कॉन्सेप्ट यहाँ पे भी यूज करना है। अब देखो हमने सिमेट्रिक फिगर पढ़ा था, यदि आप इसे एक बार लेफ्ट से राइट नंबर दे दो, इस बड़े वाले की बात कर रही हूँ, ठीक है, ये जो आपको बाहर वाला स्क्वायर दिख रहा है इसको आप लेफ्ट टू राइट नंबर दे दो एक बार, ठीक है, ये जो स्क्वायर अपन को दिख रहा है ना, इसको लेफ्ट टू राइट नंबर देते हैं, वन टू थ्री। इसी तरह यदि टॉप से बॉटम नंबर देंगे तो वन टू थ्री, यानी कि ये कॉन्सेप्ट कौन सा लगा रहा है, सिमेट्रिक फिगर का। सिमेट्रिक फिगर को हम लोग कैसे सॉल्व कर रहे थे, नंबर दे दिया हमने, इन सबका स्क्वायर किया और इन सबको ऐड कर दिया, यही तो कर रहे थे। टोटल कितना आंसर आ गया, फोर्टीन। यानी कि इस बड़े वाले स्क्वायर से जो बाहरी स्क्वायर है इससे टोटल स्क्वायर कितना आ गया, फोर्टीन आ गया। अब एक बार आप दूसरे स्क्वायर को देखो, क्या जो इंटरनल स्क्वायर है, ये वाला जो छोटा सा स्क्वायर है इसके अंदर, क्या इस स्क्वायर में थ्री नहीं बन रहा, इसको लेफ्ट टू राइट नंबर दे दो, वन टू थ्री। इसी तरीके से आप टॉप टू बॉटम दे दो, वन टू थ्री। अब सेम इसको भी ऐसे ही कर लेंगे, वन का स्क्वायर, टू का स्क्वायर, थ्री का स्क्वायर, इन सबको ऐड कर देंगे तो इसका भी कितना आ जाएगा, फोर्टीन। तो आंसर कितना आ जाएगा, फोर्टीन प्लस फोर्टीन ट्वेंटी एट। अब इसमें एक मज़ेदार है, ये देखो, इसमें एक चीज़ देखो ध्यान से, ये वाला जो स्क्वायर है क्या ये कॉमन नहीं है, हैं? ये वाला जो स्क्वायर है आपका, क्या ये कॉमन है? ये बिल्कुल कॉमन है।
तो ये वाला क्या करेंगे अपन, माइनस कर देंगे, क्योंकि देखो ये छोटे वाले स्क्वायर में भी आ गया है ना, और ये वाला पोर्शन जो है वो किसमें आ गया, ये बड़े वाले स्क्वायर में भी आ गया, ठीक है। तो आपको क्या करना है, इस एक स्क्वायर को जो कॉमन है दोनों में, इसको माइनस कर देते हैं। तो 28 में से 1 क्या करोगे, माइनस कर दोगे, तो कितना आ गया टोटल आंसर, 27 स्क्वायर्स आ गया अपना, ठीक है। Option D is right here, ठीक है। चलो अब नेक्स्ट करो, ध्यान से करना है बिल्कुल इस क्वेश्चन को, इंटरेस्टिंग है ये, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसको एक बार अच्छे से कॉन्सेप्ट लगाओ, इसमें क्या लगेगा, कैसे कर सकते हैं। सी इसमें कितने स्क्वायर्स दिख रहे हैं, यदि सामने से ही देखें यदि, तो ये जो छोटे छोटे स्क्वायर्स दिख रहे हैं है ना, ये वाले दिख रहे हैं ना छोटे स्क्वायर्स, तो इनको काउंट कर लो एक बार, जरा सा इनको काउंट करो, कितना हो गया, ये वन, ये टू, थ्री, फोर, इधर फाइव, ये वाला सिक्स, सेवन, एट। ये तो सामने से ही दिख रहा है ना, तो इसके लिए क्या मेहनत करना, ये जो सामने से दिख रहा है छोटे छोटे स्क्वायर, क्या इनसे मिलके एट बन गया, तो एट तो यहाँ हो गया, याद रखना है, ठीक है। अब इसके बाद क्या कितने बन सकते हैं, ये देखो ध्यान से, क्या ये मिलके स्क्वायर नहीं बना रहा, दिख रहा है, ये वाला जो मिलके बना रहा है दो को, क्या ये स्क्वायर नहीं बना रहा, ये स्क्वायर ही तो है। एक बार ध्यान से देखो, इस, किसको देखना है, इसको देखो जो रेड वाला मार्क कर रही हूँ, एक सेकेंड, हाँ सी, क्या ये स्क्वायर नहीं बना रहा। अब जब ये स्क्वायर बन रहा है, ठीक है, ये स्क्वायर बन रहा है, तो इसमें ध्यान से देखो एक बार, क्या इसमें प्लस नहीं बन रहा, बन रहा है ना, ये अपना स्क्वायर हो गया और इसमें क्या बन गया, ये प्लस बन गया। तो स्क्वायर में जब भी प्लस बनेगा, अभी तो हमने पढ़ा था, स्क्वायर में जब भी प्लस बनेगा तो क्या होगा, ये कितने स्क्वायर हो गए इसमें, फाइव, तो यानी कि इस वाले में भी कितने हो गए, फाइव हो गए। अब एक बार ध्यान से देखो, क्या इसी तरीके से ये वाला स्क्वायर नहीं बन रहा, ध्यान से देखो, क्या ये भी तो स्क्वायर बना रहा है और इसमें भी क्या ये प्लस नहीं है, है ना, ये प्लस है, तो इस वाले से भी कितने बन गए, फाइव बन गए। अब एक बार देखो इधर, सेम इसी तरीके से क्या ये स्क्वायर नहीं बना रहा, ये भी तो बना रहा है, और इस स्क्वायर में ये प्लस बना रहा है, ठीक है। तो यानी कि यहाँ से भी कितने आ गए, फाइव आ गए, ठीक है। अब जब इस तीनों को ऐड करोगे फाइव फाइव फाइव, तो टोटल कितना हो गया, फिफ्टीन हो गया, ठीक है। बट इसमें एक बार ध्यान से देखो, इस फिफ्टीन में क्या ये वाला जो स्क्वायर है, एक बार अच्छे से देखना, ठीक है, ये रेड जो मैं मार्क कर रही हूँ, ये वाला स्क्वायर क्या कॉमन नहीं है इस दोनों में? इसी तरीके से ये जो स्क्वायर है क्या ये कॉमन है, बिल्कुल कॉमन है ना इस दोनों में। तो दो क्या करोगे, इस फिफ्टीन में से माइनस कर लोगे, दो इस फिफ्टीन में से आपको माइनस करना है, देन आपका टोटल क्या बच जाएगा यहाँ पे, थर्टीन। तो एट तो पहले से ही था, अब इसमें थर्टीन और ऐड करना है, ठीक है।
अब इसके बाद देखो कितना होगा ये, इसके बाद देखो ये टोटल कितना हो गया ट्वेंटी वन, ठीक है। ट्वेंटी वन के बाद एक बार आप देखो इसे ध्यान से, तो आपको और भी स्क्वायर दिखेगा। रेड कलर में मार्क कर देती हूँ, देखो क्या ये दोनों मिलके नहीं बना रहा, क्लियर हुआ, ये एक बना, ठीक है। इसी तरीके से दो मिलके क्या ये नहीं बना रहा, हो गया दो। अब इसी तरीके से यहाँ पे देखो तीन बना रहा है, है ना। कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, एक एक को एक बार चेक करो ध्यान से तो समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो यानी कि इसने कितना और बना लिया, थ्री बना लिया ना, थ्री। अब इनको ऐड करो कितना हो गया, एट और थर्टीन, ट्वेंटी वन और थ्री, टोटल कितना हो गया आपके पास, ट्वेंटी फोर स्क्वायर हो गए, है ना, ट्वेंटी फोर हो गए, यानी ऑप्शन सी इज करेक्ट है, ट्वेंटी फोर अपना आंसर आ गया, ठीक है। तो आई होप ये क्लियर हो गया, कोई कंफ्यूजन नहीं है इसमें, बहुत ही ध्यान से करना है, ठीक है। एक भी स्क्वायर गलत हो गया तो मिस्टेक हो जाएगा। चलो अब इसे करते हैं सी, इसमें सीधा सीधा ये दिख रहा है सामने, यदि इसकी बात करते हैं, ठीक है। चलो ये एक बड़ा सा स्क्वायर हो गया मान लो, इसमें प्लस बन रहा है, वन सेकेंड, प्लस क्या बनाना है, इधर देखो सिमेट्रिक फिगर है ये, है ना। टॉप टू बॉटम इसे नंबर दो एक बार, तो वन एंड टू, और इसे लेफ्ट टू राइट नंबर दोगे तो कितना बन जाएगा, वन टू थ्री फोर, है ना, यही तो नंबर हो गया इसका। तो अब क्या करेंगे, कैसे सीखा था हमने अभी, ये नॉन सिमेट्रिक फिगर हो गया तो टू इंटू फोर, है ना, नॉन सिमेट्रिक हो गया तो क्या हो जाएगा, टू इंटू फोर एट आ गया, टू से एक कम यानी वन, और फोर से एक कम थ्री, तो थ्री आ गया। बट आपको क्या करना है, वन यहाँ पे आ गया तो इसे नीचे नहीं जाना है, यानी कि टोटल कितने आ गए यहाँ पे, एलेवन आ गए। अब इस ग्यारह के बाद देखो कितने हो गए, क्या ये प्लस नहीं बना रहा, अंदर देखो एक बार ध्यान से, प्लस कैसे बन रहा है, ये स्क्वायर है और इस स्क्वायर में ये प्लस बना रहा है, देखा अच्छे से, ये जो स्क्वायर है इस स्क्वायर में क्या बन रहा है, प्लस बन रहा है, तो प्लस में कितना बनता है, फाइव, है ना, ये तो क्लियर है। तो इस ग्यारह पहले से तो था ही, और इसमें अपन ने कितना ऐड कर दिया, फाइव, तो टोटल कितना आ गया अपने पास स्क्वायर, सिक्सटीन, यानी कि अपना आंसर जो है वो क्या हो जाएगा, आंसर कितना हो गया, option B is right, sixteen square हो गए यहाँ पे, ठीक है। पहले इस बड़े वाले को ले लो नॉन सिमेट्रिक, और फिर इसके बाद आपको क्या करना है, इस वाले को ले लेना है, ठीक है।
चलो अब नेक्स्ट करो। सी यस ये ऑल्सो इम्पोर्टेंट है। इसमें कई बार आपको ये पूछते हैं नंबर ऑफ ट्रायंगल्स भी पूछ सकता है और फिर नंबर ऑफ स्क्वायर्स भी पूछ सकता है, दोनों में ही ये आपको आ सकता है, ठीक है। तो चलिए अभी स्क्वायर कर रहे हैं इसलिए स्क्वायर करते हैं, बाकी ट्रायंगल निकालने वाले क्लास में हमने इसमें ट्रायंगल भी काउंट किया हुआ था। चलो अब स्क्वायर करते हैं। देखो स्क्वायर के लिए क्या करना है आपको, ये स्क्वायर दिख रहा है सामने से ही तो दिख रहा है ये स्क्वायर। अब स्क्वायर में ये क्या बना रहा है, प्लस बना रहा है, तो सिंपल सा है, क्या हो जाएगा यहाँ पे फाइव तो यहीं से हो जाएगा, ठीक है। अब इसके बाद बहुत ही इंटरेस्टिंग है, इसमें ध्यान से ढूंढो एक बार, एक और स्क्वायर दिखेगा आपको। कहाँ पे, जब आप ट्रायंगल्स को ऐड करोगे तो देखो ये एक स्क्वायर दिख रहा है, है ना, ये एक स्क्वायर दिखा, तो पांच इधर और एक इधर, इसके अलावा कोई स्क्वायर नहीं है, तो टोटल कितने हो गए फाइव प्लस वन यानी कि सिक्स स्क्वायर्स हो गए इसमें, है ना। तो इंटरेस्टिंग है, नंबर ऑफ स्क्वायर काउंट करना काफ़ी ईजी है, इसमें सी ऑप्शन डी राइट है, ठीक है। नंबर ऑफ स्क्वायर काउंट करना बहुत ही ईजी है, बस पेशेंटली थोड़ा सा ध्यान से करना है, ठीक है। चलो इस क्वेश्चन को भी हमने कर रखा है नंबर ऑफ ट्रायंगल्स काउंट करने में, बट इसमें क्या करना है आपको, ट्रायंगल्स में तो हमने कर रखा है, अब इसमें क्या करना है आपको, स्क्वायर्स फाइंड आउट करना है, ठीक है। चलो अब करते हैं। सी इसमें कैसे करेंगे, कितना दिख रहा है, क्या ये बड़ा वाला स्क्वायर दिख रहा है सामने से? हमेशा बड़े वाले पार्टों को क्या करना है आपको, छोटे छोटे पार्टों में बांटना है, फिर सॉल्व करना इजी हो जाएगा। अब पहले तो इस बड़े वाले को करते हैं, ये प्लस है अपना, तो इससे कितना बन गया फाइव, ये तो यहीं पे बन गया। अब एक बार देखो इसे, क्या यहाँ पे नहीं बन रहा है स्क्वायर? ये स्क्वायर तो है बट इसमें प्लस नहीं है, ठीक है। चलो यहाँ पे तो ये फाइव हो गया, अब ये स्क्वायर बन रहा है एक, ये एक स्क्वायर बन गया, तो ये कितना, एक ये हो गया। अब यहाँ देखो ऊपर में एक स्क्वायर है, ठीक है, तो ये कितना हो गया एक, यानी कि five plus one plus one, तो टोटल कितना हो गया सेवन स्क्वायर्स हो गया। अपना आंसर कौन सा हो जाएगा seven, option A is right here, okay. चलो नेक्स्ट, इसे देखो ध्यान से करो, बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है ये। ये एक सीधा सीधा छोटा स्क्वायर तो दिख रहा होगा बिल्कुल सामने से, इसमें कुछ करने की जरूरत ही नहीं है। वन, ये वन हो गया, इसी तरीके से ये टू हो गया, इसी तरीके से ये वाला छोटा स्क्वायर कितना हो गया थ्री, तो तीन तो यही हो गया है ना। अब देखो इसको ध्यान से देखो एक बार, क्या ये और स्क्वायर नहीं बना रहा है यहाँ पे? जब आप मर्ज कर दोगे इन तीनों को अलग अलग अभी काउंट किया, मर्ज करोगे तो क्या ये स्क्वायर नहीं बना रहा? बना रहा ना, तो एक तो यहाँ से बन गया। अब इसी तरीके से देखो ये एक स्क्वायर नहीं बना रहा है यहाँ पे, है ना, यहाँ पे भी तो स्क्वायर बना रहा है ये, तो एक यहाँ पे बन गया, तो कितना हो गया तीन एक एक, टोटल कितने हो गया फाइव। तो यहाँ पे ध्यान रखना है ये कितने स्क्वायर बना रहा है, यहाँ पे फाइव स्क्वायर बना रहा है, ओके। अब उसी पैटर्न पे बेस्ड ये भी है, इसको करो इजली हो जाएगा ये।
देखो ये दिख रहा है वन टू थ्री फोर, और ये सेम क्वेश्चन हमने किसमें किया था, ट्रायंगल्स फाइंड आउट करने में। अभी किसमें करना है अपन को, स्क्वायर्स में, ठीक है। तो अब देखो इसमें फोर तो सामने से ही दिख रहा है, और हमने अभी सीखा है वहां पे कि क्या सीखा है, ये वाला। जब दोनों को मर्ज करेंगे तो कौन सा हो जाएगा, ये एक फाइव, अब ये हुआ एक तो सिक्स, और इसके बाद यहाँ से, ठीक है, तो कितना हो गया सेवन, फाइव सिक्स और सेवन, नंबर दे देती हूँ, ठीक है। तो टोटल कितने स्क्वायर हो गए यहाँ पे, सेवन स्क्वायर्स हो गए, ओके। तो ऑप्शन सी अपना राइट हो जाएगा, ओके। चलो नेक्स्ट, हाँ ये क्वेश्चन बहुत ही इंटरेस्टिंग है, इस पे कॉन्सेप्ट लगा लो, अच्छे से समझ में आ जाएगा सारा। ये कर लिया तो इजीली सारे क्वेश्चन हो जाएंगे, ठीक है। चलो ध्यान से करो, घबराना नहीं है इसको देख के। स्टार्टिंग करते हैं इसको बाहर वाले से, इससे जो सामने ही दिख रहा है आपको, ठीक है। एक बार इसे देखो ध्यान से, क्या ये स्क्वायर है? जी बिल्कुल है। अब स्क्वायर में क्या ये प्लस नहीं बना रहा? बना रहा है ना ये प्लस। तो भैया ये स्क्वायर से तो पहले सीधा सीधा बन गया क्या, फाइव, नो डाउट, ओके। अब इसे देखो, अंदर देखो एक बार ध्यान से, अंदर देखो, यहाँ देखो, क्या ये छोटा स्क्वायर नहीं बना रहा? बना रहा है ना स्क्वायर। अब क्या स्क्वायर में ये प्लस बना रहा है? मैंने क्या कहा था स्टार्टिंग में ही, स्क्वायर और स्क्वायर में प्लस बनता है तो फाइव होते हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ऑलमोस्ट हर एक क्वेश्चन में ये ट्रिक यूज होगा, इसलिए याद रखना है इस चीज को। अब इससे कितने हो गए, ग्रीन वाले से भी फाइव हो गए, टोटल यहाँ पे कितना हो गया टेन। अब एक बार ध्यान से देखो, सी, अब ध्यान से देखो क्या और बना रहा है ये, ये बना रहा है बाहर वाले स्क्वायर, है ना, बना रहा है बिल्कुल। इसी तरीके से ये कहाँ बना रहा है, यहाँ भी बना रहा है। इसी तरीके से ये कहाँ बना रहा है, यहाँ भी बना रहा है स्क्वायर। और ऐसे सेम ये कहाँ पे बना रहा है स्क्वायर, यहाँ पे बना रहा है, ठीक है। तो टोटल कितने हो गए, वन टू थ्री और फोर, यानी कि फाइव तो पहले से था ही, ठीक है, फाइव तो था ही, फिर फाइव, अब कितना हो गया, फोर, फोर आया ना, हाँ फोर। चलो अब देखो अब कौन सा हो सकता है, ध्यान से देखो, जब इन सबको आप मर्ज कर दोगे, जब इन सबको मर्ज कर दोगे तो क्या ये वाला नहीं है, कौन सा, देखो ध्यान से, एक स्क्वायर ये रहा, है ना, इंटरेस्टिंग। देखो मिला, ये स्क्वायर यहाँ है, ऐसा ही सेम स्क्वायर कहाँ है, इस वाले के साथ है। ऐसे ही सेम स्क्वायर ये जो है ये किसके साथ है, इस वाले के साथ है। और ऐसे ही सेम स्क्वायर जो है वो कहाँ बना रहा है, यहाँ बना रहा है। तो येलो वाले से भी कितने स्क्वायर बन गए अपने, फोर। ठीक है, तो अब इसमें और कितना ऐड कर देंगे, फोर। कितने हो गए total, five five ten four fourteen four eighteen. तो कितने आंसर आ जाएंगे, एटीन स्क्वायर आ जाएंगे। ठीक है, ऑप्शन सी अपना राइट है, यहाँ पे एटीन आंसर आ जाएगा, एटीन स्क्वायर होंगे। बिल्कुल ध्यान से एक बार समझ लो फिर से उसे। चलो अब इस क्वेश्चन को करो, बहुत ही ईजी है, एक सेकेंड के अंदर होने वाला क्वेश्चन है ये, कुछ पेन चलाने की जरूरत नहीं है। कैसे, देखो छोटा स्क्वायर प्लस, तो इससे कितना हो गया, सीधा सीधा फाइव। अब क्या ये बाहर वाला स्क्वायर नहीं है, बाहर वाला भी तो स्क्वायर है, और इस स्क्वायर में इसने क्या बना दिया, प्लस। इस स्क्वायर में इसने क्या किया, प्लस बना दिया। तो क्या हमें कुछ सोचने की जरूरत है इस क्वेश्चन के लिए? एक सेकंड में सॉल्व होने वाला क्वेश्चन है ना ये। इस बाहर वाले स्क्वायर से कितने बने गए, फाइव। इन सबको ऐड किया तो टोटल कितने हो गए, टेन स्क्वायर। सिंपल, टेन है ना हमारे आंसर में, yes, option A is right here. Okay, तो बहुत ही इजी था, ऐसे देखते क्वेश्चंस को सॉल्व कर लेना है आपको। ये इंटरेस्टिंग है, देखो अंतर है इस क्वेश्चन में, इसमें क्या है और इसमें देखो क्या है। चलो करो, ये बाहर वाला स्क्वायर तो ऐसे ही दिख रहा है, सोचने की जरूरत ही नहीं है, स्क्वायर तो दिख रहा है बट लगाना क्या कॉन्सेप्ट है। ये हो गया स्क्वायर। अब स्क्वायर में क्या प्लस नहीं बन रहा, इस बड़े वाले स्क्वायर में क्या प्लस नहीं बन रहा, बन रहा है ना, तो यहां से तो कितने हो गए, फाइव। ठीक है, अब दूसरा देखो, देखो ध्यान से देखो, इसमें और स्क्वायर कहाँ है। जब आप इस डायगोनल्स को कनेक्ट कर दोगे तो क्या इसमें ये प्लस नहीं बना रहा, इसमें भी तो प्लस बना रहा, तो ये कितना हो गया, फाइव। अब इस दोनों को ऐड करोगे तो यहाँ पे कितना आ जाएगा आपका आंसर, टेन। यानी कि ऑप्शन ए राइट है अपना। ठीक है, ऑप्शन ए क्या है, राइट है। अब कुछ बच्चे यहाँ पे सोच रहे होंगे, उलझन में होंगे कि क्या मान लो इसको एक दूसरे मेथड से करते हैं। ठीक है, ये कर लिया हमने, इसी का मैं एक और दूसरा मेथड बता रही हूँ, क्योंकि हो सकता है ना दिमाग है भाई, अपनी अपनी आईक्यू चलानी है। कुछ लोग क्या करेंगे, इस क्वेश्चन को ऐसे कर लेंगे, जब हमने इसको स्क्वायर माना, इसको प्लस माना, और प्लस के साथ हमने एक कॉन्सेप्ट ये भी तो पढ़ा है कि यदि हम इन चारों को मिला देते हैं तो यहाँ से क्या बन जाता है, सिक्स। सिक्स तो बन गया। अब इस केस में कैसे करेंगे, इस केस में आपको फिर बाहर वाला स्क्वायर ही नहीं लेना है, सिक्स तो यही हो गया। और फिर आपको क्या करना है, छोटे छोटे स्क्वायर को अलग काउंट कर लेना है, ठीक है। तो सिक्स ये हो गया, सेवन एट, इसी तरीके से ये वाला नाइन और ये वाला टेन, ठीक है। तो आप समझ गए, इसमें भी कितना हो जाएगा, टेन। तो आपकी मर्जी है, जिस तरीके से आपको समझ में आ रहा है आप उस तरीके से अटेम्प्ट करो क्वेश्चन को। मैटर ये करता है आप कितनी जल्दी और सही टिक करके आते हो, ठीक है। चलो लेट्स डू इट. ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है, करते हैं। क्या ये अगर इसे नंबर दो, सिमेट्रिक फिगर है, दिख ही रहा है ना, कैसे, वन टू थ्री फोर है ना, टॉप टू बॉटम नंबर दे दो, one two three and four. तो भाई एक, एक कॉन्सेप्ट क्या है, इसका स्क्वायर है, फिर इसका स्क्वायर है, फिर इसका स्क्वायर एंड इसका स्क्वायर। आपको क्या करना है, इन सबको ऐड कर देना है। ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा, one plus four plus nine plus sixteen, यानी कि कितना हो गया ये, थर्टी। थर्टी हुआ ना, सोलह चार बीस और दस तीस, ठीक है। तीस स्क्वायर तो यहाँ से आ गए। अब देखो, अब एक बार ध्यान से देखो, क्या ये स्क्वायर नहीं है, है ना, जो सामने से दिख रहा है, इस स्क्वायर में प्लस बन रहा है, यानी यहाँ से तो कितने बन गए, फाइव, ठीक है। इसी तरीके से ये जो स्क्वायर है, इस स्क्वायर में भी हमने कितना बना लिया, प्लस बना लिया, तो कितने हो गए, फाइव। इसी तरीके से ये जो स्क्वायर है, ठीक है, इसी तरीके से ये जो स्क्वायर है इसमें भी कितने बन गए, और स्क्वायर में क्या बन रहा है, ये प्लस बन रहा है, तो ये फाइव हो गया, पाँच दस एंड पंद्रह, यानी कि थर्टी तो पहले से ही था। इसमें आपको ऐड करना है फिफ्टीन। फिफ्टीन कहाँ से आया, फाइव फाइव और फाइव, फिफ्टीन। तो टोटल कितना हो गया आपका, फोर्टी फाइव स्क्वायर। ये है ऑप्शन में, yes, option B is right here. तो ओके, आई होप ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। अब आप लोग इजिली क्या करोगे, नंबर ऑफ स्क्वायर्स काउंट कर लोगे। चलो इसे करते हैं, ठीक है। अब इसे कैसे करेंगे, सेम दो कॉन्सेप्ट तो दिख ही रहा है सामने से, क्या one two three four number दे दिया लेफ्ट टू राइट। अब क्या करो, टॉप टू बॉटम नंबर दे दो, one two three and four. तो अभी हमने सॉल्व किया था, इसको कैसे करना है, सिमेट्रिक फिगर को जितने भी नंबर आ रहे हैं उनको स्क्वायर करना है और उनको आपस में ऐड कर देना है। कितने आ गए ये, थर्टी, यानी कि थर्टी स्क्वायर तो यहीं से आ गए। अब देखो बहुत ही इंटरेस्टिंग है ये, और ध्यान से देखो थर्टी तो यहाँ से आ गए। अब क्या करना है आपको, क्या ये स्क्वायर नहीं दिख रहा, सामने से तो दिख रहा है ना, ये स्क्वायर सीधा सीधा ही है।
अब क्या है, ये स्क्वायर है अपना, ठीक है। क्या है स्क्वायर में ये प्लस नहीं बना रहा, मैंने स्टार्टिंग में ही बताया था, पूरा का पूरा ये क्लास कंप्लीट हो जाएगा, सिर्फ स्क्वायर और स्क्वायर के अंदर प्लस बन रहा है तो फाइव होंगे। यहाँ भी स्क्वायर बन गया और स्क्वायर के अंदर प्लस बन गया तो कितने हो गए फाइव। तो पहले से कितना था थर्टी तो है ही, और प्लस कितना कर दिया हमने फाइव, तो टोटल कितने स्क्वायर हो गए अपने पास thirty five square. Option D is right here. Okay, तो इतने ही कुछ एक क्वेश्चंस थे जो हमने आज प्रैक्टिस किए। आई होप कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। दो चीजें आपको हमेशा माइंड में रखना है, यदि इसमें प्लस बनता है तो फाइव बनता है, और यदि आप इनको कनेक्ट कर देते हो आपस में तो सिक्स बनता है। फिगर सिमेट्रिक है तो आपको लेफ्ट टू राइट और टॉप टू बॉटम काउंटिंग देना है, और यदि एसिमेट्रिक है तो हमने अभी पढ़ा है एसिमेट्रिक में आपको क्या करना है, काउंट तो दे देना है, यानी कि नंबर तो हमें दे देना है, और उसके बाद क्या करना है, नंबर देने के बाद क्या करना है, ये लास्ट डिजिट को मल्टीप्लाई करना है, उसे एक कम होते जाना है, वन पे आ जाए तो रुक जाना और इन सबको आपस में ऐड कर देना। ओके, तो आई होप ये क्लास आप लोग को ये सेशन अच्छा लगा हो, समझ में आया हो। कोई भी क्वेरी है तो आप कमेंट करके पूछिए। बाकी अदर क्लास में, इसके नेक्स्ट क्लास में हम लोग क्या पढ़ेंगे, काउंटिंग ऑफ रेक्टेंगल्स। ओके, कोई भी क्वेरी है तो आप लोग कमेंट कर लीजिए। आई होप आप लोग को क्लास हेल्पफुल हो। Thank you so much for attending the class. Bye bye.